सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब घर में सुरक्षित होंगे और अपना अध्ययन अच्छे से कर रहे होंगे। मैं सोना यादव, आपकी हिंदी विषय की अध्यापिका। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, पूर्व कक्षा में हमने पाठ तेईस लोकोक्तियों का अध्ययन किया। आज की कक्षा में हम परियोजना कार्य करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कक्षा।
परियोजना कार्य। बच्चों, परियोजना कार्य को शुरू करने से पहले आप यह जान लें कि आपको यह किस नोटबुक में करना है। परियोजना कार्य के लिए आप एक नई नोटबुक बनाएँगे, जिस पर आप ब्लैक पेपर से कवर करेंगे और सेलोफिन लगाएँगे और साइड में नेम स्लिप भी लगाएँगे। बच्चों, हमारे परियोजना कार्य का शीर्षक है सत्कर्तव्य कविता का सचित्र हिंदी अनुवाद लिखिए। सचित्र मतलब चित्र सहित अनुवाद लिखिए। सत्कर्तव्य कविता राम नरेश त्रिपाठी द्वारा रचित है। कवि कहते हैं कि इस संसार में सारे जीव समुदाय यहाँ तक कि जड़ पदार्थ भी अपने अपने कार्यों में जुटे हुए हैं। तुच्छ से तुच्छ पदार्थ भी निष्क्रिय नहीं है। निष्क्रिय यानी क्रिया रहित नहीं है। फिर मनुष्य अपने कर्म से विमुख क्यों है? मनुष्य को भी अपना सत्कर्तव्य पहचानना चाहिए और उसी के अनुरूप आचरण करना चाहिए। जग में सहचर ऐचर जितने हैं सारे कर्म निरत हैं, धुन है एक न एक सभी को सबके निश्चित व्रत हैं। जीवन भर आतप सह वसुधा पर छाया करता है, तुच्छ पत्र की भी स्वकर्म में कैसी तत्परता है। रवि जग में शोभा सरसाता, सोम सुधा बरसाता, सब है लगे कर्म में कोई निष्क्रिय दृष्टि नहीं आता। आइए बच्चों, इन पंक्तियों का भावार्थ जानते हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि रामनरेश त्रिपाठी कहते हैं कि संसार में जितने भी सहचर और अचर प्राणी हैं, सभी अपने अपने कार्य करने में लगे हुए हैं। सभी को अपना कार्य करने की लगन व प्रतिज्ञा है। पेड़ जीवन भर गर्मी को सहन करके पृथ्वी पर सभी जीवों को छाया प्रदान करते हैं और पेड़ का छोटा सा पत्ता भी अपने कार्य करने में तत्परता दिखाता है। इसी क्रम में कवि सूर्य का उदाहरण देकर मनुष्य को समझाते हैं कि सूर्य संसार में प्रकाश फैलाकर उजाला फैलाता है, चंद्रमा अपनी चांदनी से अमृत बरसाता है, अर्थात अपनी शीतल चांदनी पृथ्वी पर फैलाता है। सभी अपने अपने कार्य करने में लगे हुए हैं, कोई निष्क्रिय अर्थात क्रिया रहित आलसी दृष्टि से यहाँ नहीं आता। है उद्देश्य नितांत तुच्छ तृण के लघु जीवन का, उसी पूर्ति में वह करता है अंत कर्म में तन का। तुम मनुष्य हो अमित बुद्धिबल विलसित जन्म तुम्हारा, क्या उद्देश्य रहित हो जग में तुमने कभी विचारा। आइए बच्चों, इन पंक्तियों का अर्थ जानते हैं।
आगे कवि कहते हैं कि पेड़ का छोटा सा पत्ता अपने कर्तव्य पूरा करने के लिए अपने छोटे से जीवन को अंतिम समय तक कार्य करने में लगा देता है, चाहे उसमें उसके शरीर का अंत ही क्यों ना हो जाए। आगे कवि मनुष्य को संबोधित करते हुए कहते हैं कि तुम तो मनुष्य हो, तुम्हारा जीवन अत्यधिक बुद्धि बल से शोभायमान है। तुम्हारे इस संसार में जन्म लेने का क्या उद्देश्य है? क्या तुमने इस बात पर कभी विचार किया है? बुरा न मानो, एक बार सोचो तुम अपने मन में, क्या कर्तव्य समाप्त कर लिया तुमने निज जीवन में? केवल अपने लिए सोचते मौज भरे गाते हो, पीते खोते सोते जगते हँसते सुख पाते हो। जग से दूर स्वार्थ साधन ही सतत तुम्हारा यश है। सोचो तुम ही कौन जग में तुमसा स्वार्थ विवश है। आइए बच्चों, इन पंक्तियों का भावार्थ जानते हैं। आगे कवि मनुष्य से कहते हैं कि हे मनुष्य, तुम बुरा मत मानना, लेकिन एक बार अपने मन में यह विचार करो कि क्या तुमने अपने जीवन में सारे कर्तव्य समाप्त कर लिए हैं? आगे कवि मनुष्य से कहते हैं कि हे मनुष्य, तुम केवल अपने हित के लिए सोचते हो और अपनी मस्ती में खुश रहते हो, खाते हो, पीते हो, सोते हो, जागते हो, हँसते हो और खुद के जीवन के लिए सुख प्राप्त करते हो। अर्थात जो कुछ करते हो वह केवल अपने लिए करते हो, दूसरों के लिए कुछ नहीं करते हो। तुम तो इस संसार से दूर रहकर केवल अपने स्वार्थ की पूर्ति करके लगातार इस संसार में यश को प्राप्त कर रहे हो। हे मनुष्य, तुम ही यह विचार करो कि तुम्हारे जैसा स्वार्थी मनुष्य इस संसार में दूसरा और कोई नहीं होगा। पैदा कर जिस देश जाति ने तुमको पाला पोसा, किए हुए हैं वह निज हित का तुमसे बड़ा भरोसा। उससे होना उऋण प्रथम है सत्कर्तव्य तुम्हारा, फिर दे सकते हो वसुधा को शेष स्वजीवन सारा। आइए बच्चों, इन पंक्तियों का भावार्थ जानते हैं। आगे कवि कहते हैं कि हे मनुष्य, जिस देश जाति ने तुम्हारा पालन पोषण किया और जिस देश जाति ने अपने हित के लिए तुम पर भरोसा किया, उसे तुमने पूरा नहीं किया है। तुम उन सभी के ऋणी हो। तुम्हारा पहला कर्तव्य बनता है कि तुम उन सभी के ऋण से मुक्त हो जाओ और उसके बाद ही इस पृथ्वी पर तुम अपना सारा जीवन सुखपूर्वक बिता सकते हो। तो बच्चों, अब हम जानेंगे कि हम परियोजना कार्य को अपनी नोटबुक में किस प्रकार करेंगे। बच्चों, सबसे पहले आप प्री मिडटर्म परियोजना कार्य लिखेंगे। उसके बाद अपनी परियोजना कार्य का शीर्षक लिखेंगे। सत्कर्तव्य कविता का सचित्र अनुवाद लिखिए। इस प्रकार आप अपनी कविता को लिखेंगे। उसके बाद आप अपनी नोटबुक में चित्र बनाएँगे जो इस कविता से संबंधित है। यहाँ पर दो चित्र दिए हुए हैं, जिनमें से आप किसी भी एक चित्र को बना सकते हैं।
इसके बाद आप कविता का भावार्थ लिखेंगे, जो इस प्रकार है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि राम नरेश त्रिपाठी कहते हैं कि संसार में जितने भी सहचर और अचर प्राणी हैं, सभी अपने अपने कार्य में लगे हुए हैं। सभी को अपना कार्य करने की लगन व प्रतिज्ञा है। पेड़ जीवन भर गर्मी को सहन करके पृथ्वी पर छाया प्रदान करते हैं और पेड़ का छोटा सा पत्ता भी अपने कार्य करने में तत्परता दिखाता है। इसी क्रम में कवि सूर्य का उदाहरण देकर मनुष्य को समझाते हैं कि सूर्य संसार में अपना प्रकाश फैलाकर उजाला फैलाता है, चंद्रमा अपनी चांदनी से अमृत बरसाता है, अर्थात अपनी शीतल चांदनी पृथ्वी पर फैलाता है। सभी अपने अपने कार्य करने में लगे हुए हैं। कोई भी यहाँ निष्क्रिय अर्थात क्रिया रहित आलसी दृष्टि से नहीं आता है। आगे कवि कहते हैं कि पेड़ का छोटा सा पत्ता अपना कर्तव्य पूरा करने के लिए अपने छोटे से जीवन को अंतिम समय तक कार्य करने में लगा देता है, चाहे उसमें शरीर का अंत ही क्यों ना हो। आगे कवि मनुष्य को संबोधित करते हुए कहते हैं, तुम तो मनुष्य हो, तुम अत्यधिक बुद्धि बल से तुम्हारा जीवन शोभायमान है। तुम्हारे इस संसार में जन्म लेने का क्या उद्देश्य है, यह तुमने कभी विचार किया है? आगे कवि कहते हैं कि हे मनुष्य, तुम बुरा मत मानना, लेकिन एक बार अपने मन में यह विचार करो कि क्या तुमने अपने जीवन में सारे कर्तव्य समाप्त कर लिए हैं? आगे कवि मनुष्य से कहते हैं कि हे मनुष्य, तुम केवल अपने हित के लिए सोचते हो और अपनी मस्ती में खुश रहते हो। तुम तो खाते हो, पीते हो, सोते हो, जागते हो, हंसते हो और खुद के जीवन के लिए सुख प्राप्त करते हो, अर्थात जो कुछ करते हो वह केवल अपने लिए ही करते हो, दूसरों के लिए कुछ नहीं करते हो। तुम तो इस संसार से दूर रहकर केवल अपने स्वार्थ की पूर्ति करके लगातार इस संसार में यश को प्राप्त कर रहे हो। हे मनुष्य, तुम ही यह विचार करो कि तुम्हारे जैसा स्वार्थी मनुष्य इस संसार में और कोई नहीं होगा। आगे कवि कहते हैं कि हे मनुष्य, जिस देश जाति ने तुम्हारा पालन पोषण किया और जिस देश जाति ने तुम पर पूरा भरोसा किया, उसे तुमने पूरा नहीं किया है। तुम उन सभी के ऋणी हो। तुम्हारा पहला कर्तव्य यह बनता है कि तुम उन सभी के ऋण से मुक्त हो जाओ। उसके बाद ही इस पृथ्वी पर तुम अपना सारा जीवन सुखपूर्वक जी सकते हो। तो बच्चों, इस प्रकार आप अपना परियोजना कार्य स्वच्छ एवं सफाई से करेंगे। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।